हेलो, मैं निधि स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल पर। तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ रोजाना काम आने वाली बहुत ही बेहतरीन किचन टिप, जो आपके लिए बहुत ही उपयोगी होगा। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, हमारा पहला टिप है बैगन को लेकर। तो दोस्तों, जब भी हम बैगन को कट करते हैं बैगन की सब्जी बनाने के लिए, तो या तो हम बैगन की सब्जी तुरंत ही बनाते हैं या फिर बैगन को कट करके रख लेते हैं और इसकी सब्जी बाद में बनाते हैं। तो ऐसे में क्या होता है कि हमारा कटा हुआ बैगन काला हो जाता है। तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए जिससे कि हमारा कटा हुआ बैगन काला बिल्कुल भी नहीं हो। तो इसके लिए मैं एक कटोरी में ठंडा पानी ले ली थी और इसमें थोड़ा सा हल्दी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। तो लीजिए, हमारा हल्दी वाला पानी तैयार हो गया है। तो अब मैं इस कटा हुआ बैगन को एक एक करके इस हल्दी वाले पानी में रख देती हूँ। तो दोस्तों, ये देखिए, मैं सारे बैगन को हल्दी वाले पानी में रख रही हूँ और फिर मैं इस तरीके से बैगन को जब रख दूंगी तो हमारा बैगन काला बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। फिर हम जब चाहें तब इसकी सब्जी आसानी से बना पाएंगे। तो दोस्तों, अब देखते हैं टिप नंबर टू। तो हमारा दूसरा टिप नंबर है दाल को लेकर। तो दोस्तों, जब भी हम दाल बनाते हैं ना, तो अक्सर हमारा दाल टेस्टी नहीं बनता है और इससे दाल खाने में मज़ा बिल्कुल भी नहीं आता है। तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए जिससे कि हमारा दाल बहुत ही टेस्टी बने। तो इसके लिए मैं एक कढ़ाई में थोड़ा सा रिफाइंड तेल डाल दी हूँ और जब हमारा तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो मैं अब इसमें दाल डाल दी हूँ और फिर गैस को मीडियम फ्लेम पे किए हुए मैं दाल को हल्का सा फ्राई कर लेती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा दाल इस तरीके से फ्राई हो चुका है। तो अब जब मैं दाल बनाऊंगी तो हमारा दाल बहुत ही टेस्टी बनेगा और हम पेट भर के मज़े से दाल खाएंगे। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी ये टिप? अगर टिप अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी अच्छी अच्छी और उपयोगी टिप आपको आगे भी आसानी से मिलती रहेगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।